आल, अगया नमस्कार दूस्टो मेरे नाम आ सीजर और आप सीजर का अमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत हैं दूस्तो आज की स्वीडियो में हम बात करने Bueno x के बारे में जिया र्जह सामा आपने बहुत सुना होगा आपको यूटूब पर कई सारी वीडियो भी मिल जाएंगी ओलक्स पर अकाउंट कैसे बना जाता है इस पर कोई चीज बाई या सेल कैसे की जाती है पर दोस्तों वो बहुत ही पुरानी वीडियो जो हो चुकी है तो मैंने देखा कि बहुत सारे लोगों को यह आउसकता है आज की इस वीडियो में केवल यही बताऊंगा कि इसमें एकाउंट कैसे बनाए जाता है आने वाले वीडियो में मैं प्रॉपर्ली सारे डिटेल्स बताऊंगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और continue with phone number, continue with email दोस्तों मैं properly step by step बताता हूं तो वीडियो थोड़ा लंबी हो जाती है पर आप लंबी वीडियो समझ के skip मत करिये क्योंकि जब properly आप समझेंगे तभी आपको पूरी knowledge मिलगी कई लोग 2-3 नेट की वीडियो सार्ट कट में बना देते हैं बीच में कुछ आपको नहीं दिखाते हैं जिससे आपको problem होती है तो अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं तो मैं properly step by step दिखाता हूं तो वीडियो थोड़ा लंबी भले हो जाए पर आपको properly पूरी वीडियो देखनी है अब दोस्तों यहाँ पे आपको चार option में कोई भी option चुन सकते हैं पर मैं अभी यह continue with phone number थर्ड वाला option चुनता हूं फो इसके बाद यहाँ पे आपको phone number fill कर देना तो यहाँ पे आपको जो भी number आप वो fill कर लीजिए यहाँ पे दोस्तों मैंने phone number fill कर दिया तो यहाँ पे OTP आपको fill कर देनी है तो OTP आ चुकी यहाँ पे OTP मैं डाल देता हूं 2545 यहाँ पे OTP डाल दिया फिसके बाद create account पे आपको यहाँ पे easily click कर देना create account जैसे ही आता है आपको आपे easily click कर देना जैसे आप create account पे easily click कर देते हैं यह आपको redirect कर देगा आगे अब यहां पर दोस्तो एक password आपको डालना पासवार्ड काफी अच्छा होना चाहिए और च्छे चरुष से ज्यादा long होना चाहिए तो यहां पर पासवार्ड आपको कोई भी डाल देना और यहां पर जो password डालेंगे वही यहां पर password डालेंगे त यहां पर जैसे आप क्लिक कर देंगे तो यहां पर थोड़ा redirect कर देगा अब यहां पर आपको नाम डाल देना है कि क्या नाम है आपका तो यहां पर मैं अपना नाम डाल देता हूं मेरा नाम आप सभी जानते होंगे मेरा नाम आसीस तो यहां पर मैं आसीस नाम डाल देता ह तो फोटो यहाँ पर मैं गैलरी से सेलेट कर लेता हूँ तो यहाँ पर गैलरी पर जाएंगे गैलरी पर जाने के बाद यहाँ पर रिसेंटली कोई फोटो मैं यहाँ पर सेलेट कर लेता हूँ तो यहाँ पर मैं जाओंगा image पर image पर जाओंगा और facebook पर यहां पर मैंने एक तो फोटो यहां पर डाल रखिये हैं तो यहां पर मैं यह फोटो मैं सलेट कर लेता हूँ फोटो सलेट करने के बाद यहां पर देख सकते हैं कि थोड़ा यह लोडिंग लेगा फोटो फोटो के बाद आपको निश्ट पे क्लिक कर देना और यहां पे mail ID अपनी डाल देनी जो भी आपकी mail ID है वो आप mail ID डाल दिए तो यहां पे मैं mail ID अपनी डाल देता हूँ फिर उसके बाद आपको करना क्या है आगे mail ID डालने के बाद आगे का process मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आप mail ID अपनी सही सही mail ID फिल कर ये जो आपके mail ID on हो क्योंकि यहाँ पे OTP भी जाएगा तो mail ID मैंने डाल दी फिनिक्ट के option पे click कर देंगे जैसे इनिक्ट के option पे click कर देंगे तो यहाँ पे mail ID में एक OTP जाएगा वो OTP आपको यहाँ पे fill करनी है तो यहाँ पे मैं mail ID open कर लेता हूँ जाके वो जो mail ID में OTP आएगी वो यहाँ पे OTP मैं fill कर लेता हूँ तो mail ID open करके मैं OTP देख लेता हूँ सो दुस्टों यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने mail ID open यहां पर देख सकते हैं 9496 यह mail ID है OTP यहां पर मैं OTP वहीं fill कर लेता हूं यहां पर मैं OTP fill कर देता हूं 9496 9496 OTP फिल कर दीए फिर फिर बाद नेस्ट के option पर click कर देंगे नेक्स आप क्लिक कर देंगे तो यहां पर आपको connect Facebook या connect Google से मांगेगा तो मैं Google से connect कर लेता हूँ आप भी connect कर ली तो यहां मैंने Google से connect कर लिया यहां पर connect Google लिखके आ गया फिसके बाद next के option पर आपको easily click कर देना है क्लिक करने के बाद यहां पर आपको अपने बारे में कुछ लिखना है तो जिसे यहां पर मैं अभी आपको properly बताने के लिए बस केवले इसना लिख ले रहा हूँ माई नेम इज आसीस और आप आगे कुछ डिटेल्स में आप फिल कर लीजे क्योंकि मैं आपको बताने के लिए क्यों इतना लिखा हूँ मेरे original account में बहुत सारी चीजे मैंने लिखी है अपने बारे में फिर इसके बाद next के option पर फिर से क्लिक कर देंगे और यहां पर आप देख सकते हैं लिख के आगया है got it star exploding तो यहां पर लिख क्या आगया अब यहां पर जैसे आप करेंगे इस पर एक बार और यहां पर start पर जैसे आप क्लेक करेंगे तो यहां पर आप अपनी लोकेशन शेयर करना चाहते कि नहीं तो आप लोकेशन शेयर कर दीजिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है फिर इसके बाद यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देंगे सकते हैं यहां पेथी अपनी है यहां पेख सकते हैंनो तो आप इस विडियो को देखने के लिए हमारे सब्सक्राइब जरू कर लिएंगे आने वाले वीडियो में प्रापरली यह सभी वीडियो यह अप्लिकेशन के बारे में बताऊंगा तो आई ओप दोस्तों वीडियो आपको पसंद जरूर आए हो तो लाइक शेयर जरूर की जिए और चैनल पर पहली बार दोस्तों विजिट किया हो तो सब्सक्राइब जरूर क पलिए थैंक्स पर वाचिंग मा वीडियो जैहिन वन्दे मात्रम